हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक और नए वीडियो में। और आज का जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम सिलेबस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। काउंसलिंग होने के बाद कहीं ना कहीं आपके अंदर ये क्वेश्चन उठता होगा कि हमारा सिलेबस क्या होगा, हमें क्या पढ़ाया जाएगा इस साल। तो आज का जो वीडियो है इसी टॉपिक पर है और इस वीडियो में हम जो भी सिलेबस आपको बताएंगे वो आपका official syllabus होगा, यानी DDU के द्वारा ये ऑफिशियली बताया गया है। और ये जो सिलेबस होगा आपका सेशन 2021-22 के लिए है। और ये जो आपका सिलेबस होगा ये आपको पीडीएफ के फॉर्म में download करने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो आप इसे पीडीएफ के फॉर्म में download करेंगे और जब चाहें तब ये देख सकते हैं। और इस वीडियो में चाहे आप किसी भी courses का बात करें, सारे courses का यहाँ पर कवर किया जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल पर नए हैं तो ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को हम शुरू करते हैं। सिलेबस को download करने के लिए सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र में सर्च करना है DDU. सर्च करने के बाद जो सबसे पहली वाली वेबसाइट आपके सामने ओपन होके आएगी, देख सकते हैं यहाँ पर इसका एड्रेस भी यहाँ पर दिया हुआ है। ये जो होगा आपका DDU का ऑफिशियल साइट है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर DDU का ऑफिशियल साइट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको थ्री लाइंस देखने को मिल रही होगी। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर एक और यहाँ पर टेबल ओपन हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये एकेडमिक वाला आइकन है, यहाँ देख सकते हैं आप, ये वाला आइकन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर सिलेबी करके एक आइकन आ रहा है, ठीक है। आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही सिलेबस वाला जो ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पर आपके सामने इतनी सारी यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि आपके जो courses है वो कौन से सिस्टम पे बेसिस है। अगर एनुअल सेमेस्टर है तो आप इस पर क्लिक करेंगे, अगर क्रेडिट बेस्ड चॉइस सिस्टम है यानी CBCS तो आप इस पर क्लिक करेंगे। ऐसे करके इतने सारे ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है, वो मैं एनुअल और सेमेस्टर वालों का बताऊँगा। अगर आप इनमें से किसी और में बिलोंग करते हैं तो आप उस पर क्लिक करके देख सकते हैं, कोई भी यहाँ पर मुश्किल चीज़ नहीं है। तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पर। तो एनुअल सेमेस्टर पर हम क्लिक कर देंगे। इसमें आपको एनुअल और सेमेस्टर सिस्टम दोनों का यहाँ पर सिलेबस देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक और नया ऑप्शन ओपन होकर आ जाएगा। पहला ऑप्शन है वो यहाँ पर प्रोग्राम स्लैश कोर्स कोड करके है, तो यहाँ पर कोर्स के कोड के अकॉर्डिंग यहाँ पर दिया हुआ है, तो हम इस पर नहीं क्लिक करेंगे। हम यहाँ पर सेकेंड वाला जो ऑप्शन है सिलेबी करके, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर सारे यहाँ पर जो भी courses का यहाँ पर सिलेबस है वो ओपन हो चुका है। और ये जो सिलेबस है ये डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग ओपन हुआ है। जैसे मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया है कि जितने भी सब्जेक्ट DDU में पढ़ाया जाता है उसका खुद का एक डिपार्टमेंट होता है। तो ऐसे में ऐसे करके यहाँ पर ओपन हो चुका है। फॉर एग्जांपल अगर आप बीएससी एग्रीकल्चर से करते हैं, ठीक है, तो आप डिपार्टमेंट आप एग्रीकल्चर में जाएंगे जो कि आपके सामने है, और यहाँ पर बीएससी वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपका बीएससी एग्रीकल्चर का सिलेबस download हो जाएगा। ठीक है, अगर आप एमएससी करते हैं तो आप एमएससी पर क्लिक करेंगे। ठीक है, फिर फॉर एग्जांपल मैं आपको एक समझाता हूँ। फॉर एग्जांपल मानिए कि आप बीएससी मैथ का यहाँ पर सिलेबस download करना चाहते हैं और आपका जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है वो है पीसीएम यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ। ठीक है, तो सबसे पहले हम फिजिक्स का download करेंगे। तो फिजिक्स को download करने के लिए आपको डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स पर आना होगा। तो यहाँ पर सारे डिपार्टमेंट यहाँ पर देख रहे होंगे आप, आपके सामने दिख रहा है। ठीक है, सारा डिपार्टमेंट यहाँ पर आ चुका है। आप सबसे पहले यहाँ पर फिजिक्स ढूंढेंगे कि कहाँ पर आपका फिजिक्स है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, मैं स्क्रॉल करके यहाँ पर चेक कर रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर साइंस का भी आप देख सकते हैं सारी ओपन होके आ रही है। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे नीचे आएंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स करके आ गया है। तो मैं यहाँ पर बीएससी का ढूंढना चाहता हूँ, तो मैं बीएससी वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैं बीएससी वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। क्लिक करते ही यहाँ पर सिलेबस download होना स्टार्ट हो चुका है और ये कह रहा है do you want to download again, यानी मैं पहले से ये download किया हूँ, फिर भी मैं आपको download करके यहाँ पर दिखा रहा हूँ। तो मैं download पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद ये download हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये सिलेबस दिया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं तीनों साल का एक ही में सिलेबस दिया रहेगा, यानी BSc first year, second year, third year, तीनों साल का फिजिक्स का जो सिलेबस है बीएससी मैथ में वो एक ही पीडीएफ में दिया रहेगा। और यहाँ पर अगर आपके सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल है तो वो भी सेम पीडीएफ में इंफॉर्मेशन दिया जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ फिजिक्स में भी प्रैक्टिकल होते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं फिजिक्स में भी प्रैक्टिकल का इन्फॉर्मेशन इसमें दिया गया है। फिर यहाँ पर पेपर दिया गया है कि कौन से कितने मार्क्स का पेपर होता है, कौन कौन से पेपर है। ठीक है, तो सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं, कितने मार्क्स का पेपर होता है, कंप्लीट डिटेल्स जो है आपका सिलेबस का, चाहे वो पेपर का हो, चाहे प्रैक्टिकल का हो, चाहे थियरी का हो, सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। फॉर एग्जांपल देख सकते हैं बीएससी फर्स्ट ईयर में आपका यहाँ पर देख सकते हैं थियरी में यहाँ पर तीन बुक्स लगेंगी। ठीक है, पहला आपका मैकेनिक्स, दूसरा आपका ऑसिलेशन एंड वेव्स और तीसरा आपका इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म। फिर यहाँ पर जो दूसरा है वो आपका प्रैक्टिकल वर्क है जो कि सिक्सटी फाइव मार्क्स का होता है, बाकी सब पेपर फोर्टी फाइव मार्क्स का होता है और टोटल आपका टू हंड्रेड मार्क्स का होता है। फिर यहाँ पर फिजिक्स का सेकेंड ईयर का यहाँ पर सिलेबस दिया है, पहला आपका थर्मल फिजिक्स, दूसरा आपका ऑप्टिक्स, तीसरा आपका इलेक्ट्रॉनिक्स। ठीक है, ऐसे करके यहाँ पर प्रैक्टिकल भी इन्फॉर्मेशन दिया गया है। फिर यहाँ पर आपका थर्ड ईयर का भी दिया गया है। ठीक है, कौन कौन सा यहाँ पर बुक लगेगा, फिर प्रैक्टिकल कितने मार्क्स का होगा, फिर यहाँ पर सारी चीज़ें और यहाँ पर ओपन करके आपको बताई गई है कि आपको मैकेनिक्स में क्या पढ़ाया जाएगा बीएससी फर्स्ट ईयर में, ठीक है। तो ऐसे करके सारी यहाँ पर जो भी ईयर का है सारा जो भी आपको पार्ट ऊपर बताया गया कि कौन-कौन से पार्ट आपको बुक लगेंगे, सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन है। फिर यहाँ पर फ-, फर्स्ट ईयर में जो प्रैक्टिकल आपका होगा, कौन-कौन सा प्रैक्टिकल होगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। तो सारी चीज़ें यहाँ पर ओपनली सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं कि क्या कुछ सिलेबस आपका है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर एक्सपेंड पहला पे आपको 20 मार्क्स मिलेंगे, दूसरा पे 20 मार्क्स मिलेंगे, वाइवा वोस पे 15 मार्क्स मिलेंगे, रिकॉर्ड पे आपको 10 मार्क्स मिलेंगे। तो ऐसे करके कंप्लीट डिटेल्स आपको इसी पीडीएफ में देखने को मिल जाएगा first year, second year and third year का, ठीक है। तो ये रहा आपका फिजिक्स का। ऐसे करके आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैथ का भी दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैथ का भी आप download कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर B A B S C math का, यहाँ पर मैथ बी ए से भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर B A B S C math यहाँ पर आप download करके बी एस सी के यहाँ पर मैथ का सिलेबस देख सकते हैं। अगर आप स्टैटिक्स का देखना चाहते हो तो इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। फिर अगर आप M A M S C math से हैं तो यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। अगर आप एम ए एम एस सी से सेमेस्टर वाले सिस्टम से हैं तो यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो ऐसे करके कोई भी कोर्स हो डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग, और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सारी डिपार्टमेंट का यहाँ पर मास्टर डिग्री और यहाँ पर जो भी अंडर ग्रेजुएट डिग्री है वो सारी चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है, ठीक है। तो ऐसे करके आप सिलेबस download कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लगा हो। लगा हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।